एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल में। तो आज हम लोग 6th semester की मेडिसिनल केमिस्ट्री थर्ड की हम लोग सिंथेसिस स्टार्ट करेंगे, जिसका नाम है chloramphenicol। तो chloramphenicol बनती कैसे है? chloramphenicol के रिएक्शन में सबसे पहले हम लोग पी नाइट्रो एसिटोफिनोन लेते हैं। पी नाइट्रो का मतलब पैरा पोजीशन पे नाइट्रो ग्रुप और फिर एसिटोफिनोन। अब इसकी रिएक्शन जब हम लोग ब्रोमीन से कराते हैं, यानी कि बी आर टू से कराते हैं, तो इसमें एच बी आर रिलीज़ होता है और क्या बनाता है, P nitro S phenyl acyl bromide. P para position पे नाइट्रो ग्रुप, फिर उसके बाद फेनाइल और ये एसाइल और इसके साथ ब्रोमीन ग्रुप जुड़ा रहता है। अब इसके बाद क्या होता है, जब ये पैरा पोजीशन पे नाइट्रो ग्रुप यानी कि पी नाइट्रोफेनाइल एसाइल ब्रोमाइड बनता है तो ये हेक्सामीन के साथ रिएक्शन करता है और क्या बनाता है, alpha amino para nitro acetophenone. Alpha amino, ये अल्फ़ा एमाइनो पैरा नाइट्रो और ये एसिटोफिनोन ये बना लेता है। अब ये जो alpha amino para nitro acetophenone है, इसकी जब एसाइ एसिटाइलेशन कराते हैं, एसिटाइलेशन कराते हैं एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ, तो ये यहाँ पे क्या होता है, C S three C double O H release होता है और यहाँ पे फिर क्या बनता है, para nitro aceto amido acetophenone, para nitro aceto amido acetophenone, ठीक है, ये बनता है। अब इसके बाद इसकी, अब इसके बाद ये फर्दर प्रोसेस होती है और ये क्या बनाता है, ये इंटरमीडिएट प्रोडक्ट बनाता है। इंटरमीडिएट प्रोडक्ट में इसमें क्या होता है कि यहाँ पे इस पोजीशन पे C H two O H जुड़ जाता है। यहाँ पे क्या जुड़ता है, C H two O H. ये प्रेजेंट किसके प्रेजेंस में होता है, N A two C O three की प्रेजेंस में होता है। इसके बाद इसका रिडक्शन होता है। रिडक्शन किसके प्रेजेंस में, एल्युमिनियम आइसोप्रोपॉक्साइड, प्रोपॉक्साइड इसकी प्रेजेंस में होता है। तो क्या बनाता है, D L isomer, D L isomer. अब इसमें क्या होता है, यहाँ पे जो कीटोन ग्रुप था, यहाँ पे जो कीटोन ग्रुप था, जब रिडक्शन करते हैं तो अल्कोहल ग्रुप में कन्वर्ट हो जाता है और फिर आगे फर्दर प्रोसेस होती है जिसमें क्या होता है, C H three C O C L, जो C H three C O C L है, जो C H three C O C L है, ये ये रिलीज़ होते हैं। कहाँ से आती है ये? यहाँ का जो C H three C O है और यहाँ का जो एच सी एल है, इसमें से सी एल और इसमें से C H three C O, ये दोनों निकल जाते हैं और यहाँ पे क्या होता है, सिर्फ एक एन एच टू बचता है। तो इसका नाम क्या होता है, chloramphenicol बेस होता है। क्या होता है, फ्लोरम chloramphenicol बेस। अब इसमें दो चीज़ें होती हैं, पहला रिजोल्यूशन होता है और दूसरा डाइक्लोरोमेथाइल एसीटेट। ये जो है डाइक्लोरो, यहाँ पे क्लोरीन ग्रुप दो है, डाइक्लोरोमेथाइल एसीटेट, ये इ, इ, इसके साथ रिएक्शन करता है और क्या बनाता है, chloramphenicol. क्या बनाता है। अब इसमें क्या डिफरेंस है इस वाले में और इस वाले में, यहाँ पे जो एन एच टू ग्रुप था यहीं पे आकर के ये डाइक्लोरोमेथाइल एसीटेट रिएक्ट करता है और क्या बनाता है, chloramphenicol. इसी तरीके से ये सिंथेसिस कंप्लीट होती है। Thank you. अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अगर कोई गलती हो तो। Thank you.